हेलो दोस्तों, welcome back to Exam Select. आज की वीडियो में हम कवर करेंगे चैप्टर फिफ्थ। लास्ट वीडियो में हमने चैप्टर फोर्थ कवर किया है और उसी तरीके से हमने चैप्टर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड भी कंप्लीट किए हैं। चैप्टर के साथ हमने चैप्टर की एक्सरसाइज को भी कंप्लीटली कवर किया है, जिससे कि आपको नोट्स बनाने में प्रॉब्लम ना हो। So you can watch all the lectures and if you have watched these lectures you can watch chapter 5. Chapter 5 में हमें पढ़ना है major domains of the earth. Chapter 5 में major domains of the earth के बारे में हमें पढ़ना है। तो चलिए देखते हैं कि major domains of the earth में हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। पहले के चैप्टर्स में हम देख चुके हैं कि जो अर्थ है हमारी वो लाइफ सपोर्ट करती है। सोलर प्लेनेट में 8 प्लेनेट है, लेकिन अर्थ एक ऐसा प्लेनेट है जो कि लाइफ सपोर्ट करता है। तो ये आपको पता ही है कि लाइफ सपोर्ट कौन सा प्लेनेट करता है, ओनली अर्थ। यहाँ पे ह्यूमन बीइंग रह सकते हैं, यहाँ पे एनिमल्स रह सकते हैं, यहाँ पे लाइफ सस्टेन हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें हमें कहाँ देखने को मिलती हैं, अर्थ पे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एलिमेंट देखने को मिलते हैं लैंड के, वाटर के और एयर के। लैंड, वाटर और एयर ये प्रेजेंट है अर्थ पे, इसकी वजह से लाइफ सपोर्ट हमें देखने को मिलता है अर्थ पे। तो इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं है कि लाइफ सपोर्ट क्यों देखने को मिलता है, क्योंकि हमारी अर्थ पे लैंड, वाटर और एयर तीनों ये बैलेंस्ड कंडीशन में हमें देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई एक बहुत ज़्यादा है और दूसरे में बहुत ज़्यादा कमी है, सब बैलेंस है। तो इसीलिए हमें अर्थ पे जीवन देखने को मिलता है। The surface of the earth is a complex zone in which three main components of the environment meet, overlap and interact. यानी कि आपने कभी इस टाइप से सर्कल देखा हो, कुछ इस टाइप से, तो इसे क्या कहते हैं, ये हो गया मीट, ये हो गया ओवरलैप और ये हो गया इंटरेक्ट। तो ये जो देख रहे हैं आप, ये हो गया तीनों का इंटरेक्ट। इस तरीके से अगर आपने सर्कल देखा होगा तो मतलब क्या है इसका कि ये पार्ट अलग है, ये अलग है, ये अलग है, लेकिन ये इन दोनों का मिक्सचर है, ये इन दोनों का मिक्सचर है, ये इन दोनों का मिक्सचर है और ये जो पूरा है ये तीनों का मिक्सचर है। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे आपको ये तीनों चीज़ें देखने को मिलती हैं। अब मान लीजिए ये lithosphere है, ये hydrosphere है और ये atmosphere है, तो आपको इस एरिए में तीनों देखने को मिलेंगे, lithosphere, hydrosphere और atmosphere. तो इस तरीके से हमारे जो डोमेन्स हैं अर्थ के हमें देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से हमें lithosphere, hydrosphere और atmosphere मीट, ओवरलैप और इंटरेक्ट करते हुए देखने को मिलते हैं। अब ये होते क्या हैं, lithosphere क्या होता है, hydrosphere क्या होता है, atmosphere क्या होता है, ये हम देखते हैं।
lithosphere का मतलब क्या होता है? lithosphere मतलब होता है सॉलिड पोर्शन अर्थ का, अर्थ का सॉलिड पोर्शन, तो उसे क्या कहते हैं? lithosphere, जहाँ पे हम रहते हैं। लैंड यानी कि यहाँ पे लैंड, स्टोन, प्लेन, प्लेट्यू, ये जो सारा जो लैंड है उसे हम कहते हैं lithosphere, जहाँ पे आप कोई भी घर बना सकते हैं, आप अपना स्कूल बना सकते हैं, हॉस्पिटल, आप अपना घर बनाइए। तो जहाँ पे भी आपको लैंड देखने को मिलता है उसे हम क्या कहते हैं? lithosphere. अब atmosphere क्या होता है ये देखते हैं। atmosphere आप नाम से ही समझ रहे होंगे, वैसे तो आपने अभी तक बहुत बार पढ़ लिया होगा atmosphere क्या होता है। atmosphere हमारे अर्थ के सराउंड में एक लेयर होती है, ये अर्थ है हमारी, इसके सराउंडिंग में एक लेयर होती है, इसे कहते हैं हम atmosphere. और ये जो atmosphere होता है ये बहुत सारी गैसेस को एब्जॉर्ब करके रखता है, जैसे कि ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और भी गैसेस हैं जो कि यहाँ पे आपको इस लेयर में देखने को मिलती हैं। इन सभी गैसेस से atmosphere बनती है हमारी। ये सारी गैसेस एक दूसरे से यहाँ पे मीट करती हैं और हमारा जो atmosphere है वो बनता है। तो atmosphere कहाँ देखने को मिलता है आपको? ये सराउंड the earth आपको देखने को मिलेगा और इसमें ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और भी बहुत सारी गैसेस आपको देखने को मिलेंगी। फिर अब देखते हैं हम hydrosphere. hydrosphere क्या होता है? hydrosphere का मतलब होता है वाटर। वाटर कहाँ कहाँ देखने को मिलता है हमें? हमें देखने को मिलता है ओशियन, वेल्स, हमें देखने को मिलता है पॉन्ड्स में। तो ये आपको वाटर के सोर्सेस देखने को मिलेंगे। वाटर जहां जहां आपको देखने को मिलेगा उसे कहते हैं hydrosphere. hydrosphere बहुत बड़ा एरिया कवर करता है अर्थ सरफेस का। और जो hydrosphere होता है ये आपको तीन फॉर्म में देखने को मिलेगा। एक आपको देखने को मिलेगा आइस, आइस यानी कि बर्फ। फिर दूसरा आपको देखने को मिलेगा लिक्विड यानी कि वाटर, और ये आपको देखने को मिलेगा ओशियन में, आपको देखने को मिलेगा पॉन्ड्स में, टैंक्स में। और तीसरा जो फॉर्म है वो है वेपर, वेपर यानी कि भाप। तो आपको तीन तरीके से hydrosphere देखने को मिलता है। तो ये हमने देखा कि किस तरीके से आपको hydrosphere के फॉर्म्स देखने को मिलते हैं, किन किन टाइप का आपको hydrosphere देखने को मिलता है, आइस, वाटर और वाटर वेपर। अब देखते हैं हम biosphere. biosphere क्या होता है, कहाँ पे हमें देखने को मिलती है। तो पहले हमने जो देखा था lithosphere, atmosphere और hydrosphere, इनको एक बार इमेज से देख लेते हैं कि किस तरीके से हमें देखने को मिलते हैं।
इस इमेज में आप देख रहे हैं जो अर्थ है हमारी वो कुछ लेयर्स में डिवाइड है। जैसे कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है ये कोर, ये देखो इतना सारा एरिया। फिर आपको ये मेंटल देखने को मिल रही है और ऊपर जो आपको देखने को मिलेगी ये है क्रस्ट। ये जो है एरिया है ये है क्रस्ट। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये है क्रस्ट। जीरो से हंड्रेड किलोमीटर तक आपको क्रस्ट देखने को मिलेगी। फिर आपको मेंटल देखने को मिलेगी एस्थेनोस्फीयर, इस लेयर से लेकर आपको आउटर लेयर तक देखने को मिलेगी मेंटल, और आउटर कोर से आपको देखने को मिलेगी इनर कोर तक कोर। तो ये आपको देखने को मिलती हैं lithosphere में लेयर्स। लेयर्स किसकी? अर्थ की। अर्थ की लेयर कितनी है? तीन है, क्रस्ट, मेंटल और कोर। और जो लैंड होता है उसे हम क्या कहते हैं? lithosphere. तो ये आपको याद रखना है, अर्थ की तीन लेयर होती हैं, क्रस्ट, मेंटल और कोर, जिसे कि आप आउटर कोर और इनर कोर भी कहते हैं। और जो लैंड होता है उसे हम कहते हैं lithosphere. तो ये देखा हमने कि किस तरीके से हमें lithosphere देखने को मिलता है। अब देखते हैं हम atmosphere. atmosphere हमें अर्थ के चारों ओर सराउंडिंग में देखने को मिलेगा। ये देखिए आप, अर्थ है यहाँ पे हमारी, और इसके सराउंडिंग में आपको atmosphere देखने को मिलेगा। यहीं पे आपको जो रेडियो का ट्रांसमिशन है, रेडियो अगर आपने कभी सुना हो तो वो कैसे आता है, वो वेव से आता है, तो वो यहीं से इस एरिए से टकरा कर चली जाती हैं। एरोप्लेन कहाँ पे उड़ता है? atmosphere में। रॉकेट, जो जेट हैं, जो सैटेलाइट हैं, वो भी आपकी atmosphere के बाहर देखने को मिलेंगी। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं atmosphere में। यहाँ पे आपको गैसेस देखने को मिलेंगी, oxygen, nitrogen, carbon dioxide, ozone layer भी आपको देखने को मिलती है atmosphere में। तो ये सारी चीज़ें आपको atmosphere में देखने को मिलेंगी। कोई कन्फ्यूजन तो होगी नहीं आपको atmosphere में कि क्या-क्या देखने को मिलता है, कहाँ देखने को मिलती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखते हैं hydrosphere. hydrosphere में आपको क्या देखने को मिलता है? hydrosphere आपको कहाँ देखने को मिलेगा? ये मिलेगा टैंक्स में, ओशियन जो कि सबसे बड़ा इसका रिसोर्स है, वेल्स, और भी बहुत सारे हैं। ये देखिए आपको यहाँ पे लेक में पानी देखने को मिल रहा है और इसे हम क्या कहते हैं? hydrosphere. जहाँ पे भी आपको पानी देखने को मिलता है उसे क्या कहेंगे? hydrosphere. तो ये आपको कंफ्यूजन नहीं होनी है कि अगर कहीं भी पानी है तो उसे हम क्या कहेंगे? hydrosphere. तो कोई कंफ्यूजन नहीं। अगर आपको लैंड दिखता है तो क्या है? lithosphere. अगर आपको गैसेस दिखती हैं तो क्या है? atmosphere. और hydrosphere आपको कहाँ देखने को मिलेगा? जहाँ पे आपको पानी देखने को मिलता है। अब चाहे वो बर्फ़ के फॉर्म में हो, आइस हो, वाटर हो या वाटर वेपर हो, अगर तीनों फॉर्म में से किसी भी एक फॉर्म में है तो वो hydrosphere है और तीनों ही फॉर्म में होता है, चौथा कोई फॉर्म है नहीं।
अब देखते हैं हम biosphere. ये देखिए आप, ये है हमारा lithosphere, ये है हमारा hydrosphere और ये है हमारा atmosphere. तो यहाँ पे आप देखिए ये जो जोन है इसे कहते हैं हम biosphere, क्योंकि यहाँ पे हमें जो तीनों कंपोनेंट हैं अर्थ के, lithosphere, hydrosphere और atmosphere, वो यहाँ पे मीट करते हैं, एक दूसरे से ओवरलैप करते हैं और इसी रीजन को हम क्या कहते हैं, biosphere. Biosphere कहते हैं इस रीजन को। अब इसे इमेज की हेल्प से भी देख लेते हैं कि biosphere हमें किस तरीके से देखने को मिलता है। ये देखिए आप, यहाँ पे आपको गैसेस देखने को तो मिलेंगी, हवा होगी यहाँ पे, एयर होगी, यहाँ पे आपको वाटर देखने को मिल रहा है और ये लैंड है। यहाँ पे आपको जीव देखने को मिल रहा है, देखिए यहाँ पे घोंघा है, ये यहाँ पे कंगारू है, इंसेक्ट्स हैं, प्रोटोजोन्स हैं, बैक्टीरिया है, फ्रॉग है। तो ये सारे आपको जीव कहाँ पे देखने को मिलते हैं, जहाँ पे आपको biosphere देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा जीव देखने को मिलेंगे, कहाँ, biosphere में, क्योंकि यहाँ पे तीनों चीज़ें इन्हें मिल जाती हैं। जो भी यहाँ पे रहता है उसे तीनों चीज़ें मिलती हैं, एयर मिलेगी, वाटर मिलेगा और लैंड भी मिलेगा, जिससे कि जीवन बहुत आसान हो जाता है। जब भी तीनों चीज़ें हमें एक साथ मिल जाएं तो जीवन बहुत आसान हो जाता है। तो ये आपको याद रखना है, आपको biosphere कहाँ देखने को मिलेगा, जहाँ पे lithosphere, atmosphere और hydrosphere तीनों मीट और ओवरलैप करते हैं या इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे से, उस रीजन को हम क्या कहते हैं, biosphere. अब आगे हम सबको डिटेल में एक एक से कवर करते हैं, lithosphere को, hydrosphere को और atmosphere को। lithosphere, lithosphere आपको कहाँ कहाँ देखने को मिलता है? पहले तो lithosphere किसे कहते हैं, सॉलिड पोर्शन, जो भी अर्थ का सॉलिड पोर्शन होता है उसे हम क्या कहते हैं, lithosphere. lithosphere अर्थ की क्रस्ट से बना हुआ है और ये बहुत पतली लेयर है सॉइल की, उससे बना हुआ है। इसमें आपको न्यूट्रिएंट देखने को मिलेंगे और कुछ ऑर्गेनिज्म भी देखने को मिलेंगे जो कि ये सस्टेन करते हैं। न्यूट्रिएंट जो होते हैं ये ऑर्गेनिज्म सस्टेन करते हैं। जो अर्थ का सरफेस है वो आपको दो डिवीजन में देखने को मिलेगा। पहला डिवीजन आपका क्या है, कॉन्टिनेंट, और दूसरा डिवीजन आपको देखने को मिलेगा ओशियंस, ओशियन बेसिन्स आपको देखने को मिलेगा दूसरा डिवीजन।
जो लार्ज लैंड मास है, लैंड मास यानी कि जहाँ पे आपको जमीन देखने को मिलती है वो है कॉन्टिनेंट। और जहाँ पे वाटर बॉडीज देखने को मिलती हैं, जहाँ पे वाटर है, वाटर कहाँ पे, ओशियन में, ओशियन में सबसे ज़्यादा है, तो इसे कहते हैं हम ओशियन बेसिन्स। यहाँ पे हमें ह्यूज वाटर बॉडीज देखने को मिलती हैं। तो हमारे दो डिवीजन हो गए अर्थ के, अर्थ के सरफेस के दो डिवीजन हो गए। The large land masses are known as continents, और जो ह्यूज वाटर बॉडीज है उन्हें हम क्या कहते हैं, ओशियन बेसिन्स। तो ये हो गया पहला और ये हो गया दूसरा, तो दो डिवीजन हो गए अर्थ के। जो ओशियंस हैं वर्ल्ड के, वो एक दूसरे से कनेक्टेड है। जब भी आप मैप देखेंगे अर्थ का तो देखेंगे कि जो ओशियंस हैं वो एक दूसरे से कनेक्टेड है। पैसिफिक ओशन अटलांटिक ओशन से कनेक्टेड है, इंडियन ओशियन से कनेक्टेड है, आर्कटिक ओशियन से कनेक्टेड है, अंटार्कटिक ओशियन से कनेक्टेड है, तो सब एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो इसमें आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि किस तरीके से आपको ओशियन देखने को मिलते हैं। यहाँ पे देखिए आप, ये है आपका एटलांटिक ओशियन, ये है पैसिफिक ओशियन, ये है इंडियन ओशियन, ये है अंटार्कटिक ओशियन और ये है आर्कटिक ओशियन। तो ये देखिए, ये यहाँ पे जुड़े हुए हैं, ये यहाँ पे जुड़ा हुआ है, ये यहाँ पे जुड़ा हुआ है, ये यहाँ पे जुड़ा हुआ है, तो सब एक दूसरे से मिले हुए हैं ना। तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं। अगर आपको कभी लगता हो कि ये सभी अलग-अलग हैं, नहीं तो ऐसा नहीं है, सारे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। सी वाटर जो होता है उसका हम एक यूज इस तरीके से भी करते हैं, जब हम कहीं रहते हैं, मान लीजिए यहाँ पे समुद्र है, ये समुद्र में पानी भरा हुआ है और हमारा इधर घर बना हुआ है इधर, तो आप देखेंगे कि जो ये समुद्र है हमारा, उससे हम थोड़ी ऊंचाई पे रह रहे हैं। यहाँ पे हमारा घर बना हुआ है तो हम थोड़ी ऊंचाई पे रहते हैं। तो इसको हम कैसे देखेंगे कि कितनी ऊंचाई पे रह रहे हैं? तो हमने जो समुद्र है उसका जो लेवल है उसे हमने जीरो माना है, जीरो, जीरो मीटर। उसके ऊपर जितना भी हाइट होता जाएगा उसे हम, उसे हम कैसे मेजर करेंगे? इसे हम मेजर करेंगे सी के लेवल से। सी के लेवल को जीरो माना है और जितने भी मीटर ऊपर जाएंगे तो हम क्या कहेंगे, above sea level, above sea level. और बिलो सी लेवल तो होगा ही नहीं, क्योंकि बिलो सी लेवल अगर होगा तो वो तो एरिया आपका जो भी लैंड है वो सबमर्ज हो जाएगा, ओशियन में समा जाएगा। तो जो तो जो भी एरिया हम मेजर करते हैं वो एबव सी लेवल करते हैं कि कितना ये सी के लेवल से ऊंचा है। तो ये देखा हमने lithosphere, कोई कंफ्यूजन तो होगी नहीं आपको। तो चलिए आगे देखते हैं हम। ये आपको यही देखने को मिलेंगे कि किस तरीके से यहाँ पे ओशियन कनेक्टेड है, ये मैंने आपको बता ही दिया है।
जो हाईएस्ट माउंटेन पीक है ये आपको lithosphere पे देखने को मिलेगी, लैंड पे देखने को मिलेगी। ये आपको कहाँ देखने को मिलेगी? ये मिलेगी नेपाल में। नेपाल में है माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई है 8848 मीटर। ये ऊंचाई कैसे नापी है हमने, कैसे मेजर की है? ये की है हमने सी लेवल से। सी का जो लेवल है उससे आठ हजार आठ सौ अड़तालीस, eight thousand eight hundred and forty eight kilometre, sorry metre above sea level इसकी ऊंचाई है। तो इतनी ऊंचाई है सी लेवल से। तो ये तो ऊंचाई हो गई, लेकिन डेप्थ हमें कहाँ पे देखने को मिलती है? ग्रेटेस्ट डेप्थ ये हमें देखने को मिलती है मरियाना ट्रेंच में। मरियाना ट्रेंच कहाँ पे देखने को मिलती है? ये मिलती है पैसिफिक ओशियन में। पैसिफिक ओशियन जो कि चाइना और यूएसए को कनेक्ट करता है। तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा? मरियाना ट्रेंच, जो कि 11,022 मीटर डेप्थ है इसकी, यानी कि जो एलिवेशन है अर्थ का उससे भी ज्यादा डेप्थ है अर्थ की। जो आपको डेप्थ देखने को मिलती है वो है 11,022 मीटर, और एलिवेशन जो देखने को मिलता है वो है आठ हजार अड़तालीस, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर। तो डेप्थ बहुत ज्यादा है। तो ये आपको पता चला कि जो अर्थ की डेप्थ है वो ज्यादा है एलिवेशन से। अब देखते हैं कॉन्टिनेंट। कॉन्टिनेंट में हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। ये आपके lithosphere में ही चल रही हैं ये सारी चीजें। कॉन्टिनेंट भी आपका lithosphere में है। जो कॉन्टिनेंट हमें देखने को मिलते हैं पूरे वर्ल्ड में, ये हैं सेवन मेजर कॉन्टिनेंट। अगर आप वर्ल्ड का मैप देखेंगे तो आपको सेवन कॉन्टिनेंट देखने को मिलेंगे, जो कि हैं Asia, Europe, Africa, North America, South America, Australia and Antarctica. अब इन्हें हम एक बार मैप में देख लेते हैं। ये देखिए आप, यहाँ पे आपको सारे कॉन्टिनेंट देखने को मिल रहे हैं, North America, South America, Europe, Africa, Asia, Australia and Antarctica. यहाँ पे आपको बर्फ देखने को मिलेगी, ओनली आइस देखने को यहाँ पे आपको मिलती है। तो कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। तो सात कॉन्टिनेंट हो गए हमारे पूरे वर्ल्ड में। और हम कहाँ रहते हैं? एशिया में। एशिया में कहाँ? हमारे भारत देश में। तो ये आपको कॉन्टिनेंट याद रखने हैं। अब एक एक से देख लेते हैं सारे कॉन्टिनेंट के बारे में कि एशिया में हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। एशिया जो कॉन्टिनेंट है ये पूरे वर्ल्ड में लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है, ये आपको याद रखना है, largest continent in the world.
Asia one third area cover करता है पूरे अर्थ का। कितना? One third area, total land area of earth. It covers one third of the total land area of the earth. The continent lies in the eastern hemisphere. यहाँ पे हमने क्या देखा था, हमने इमेज में क्या देखा था कि हमें जो एशिया देखने को मिलता है वर्ल्ड मैप में, ये हमें देखने को मिलता है ईस्ट में। तो ये हमें इस साइड देखने को मिलेगा ईस्ट में। तो इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होनी है कि एशिया कहाँ पे है, यूरोप कहाँ पे है, अफ्रीका कहाँ पे है। तो ये हमें टोटली ईस्टर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिलेगा। The Tropic of Cancer passes through this continent. इस कॉन्टिनेंट से हमें एक लाइन पास होते हुए दिखेगी जिसे हम कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। और ये पास कहाँ से होती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर? ये होती है twenty three and half degree north. यहाँ से आपको ये लाइन पास होते हुए दिखेगी। एशिया सेपरेट है यूरोप से। यूरोप भी एक कॉन्टिनेंट है और एशिया भी कॉन्टिनेंट है, तो ये दोनों एक दूसरे से सेपरेट हैं, अलग-अलग हैं अरल माउंटेन की वजह से। अरल माउंटेन, यहाँ पे आपको अरल माउंटेन देखने को मिलेगा। ये यूरोप है, ये एशिया है। ये बहुत बड़ी रेंज है, अरल माउंटेन बहुत ऊँचे हैं। तो ये माउंटेन सेपरेट करते हैं यूरोप को एशिया से। और जो लैंड मास है, कंबाइंड लैंड मास है यूरोप और एशिया का, उसे क्या कहते हैं? यूरेशिया। मान लीजिए यहाँ पे कोई कंबाइंड लैंड मास है ये, तो इसे क्या कहेंगे? इसे कहेंगे यूरेशिया। यूरेशिया, यहाँ पे आप देख रहे हैं Eurasia, Europe plus Asia equal to Eurasia. तो ये आपको एशिया के बारे में सारी चीजें याद रखनी है, कोई कंफ्यूजन तो होगी नहीं, आपको सारा समझ में आ रहा है। अब देखते हैं हम यूरोप के बारे में। Europe is much smaller than Asia. आपको वैसे तो यही याद करना है कि लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट एशिया है, सेकंड नंबर पे कौन आता है, बस इतना सा याद रखना है आपको। और सबसे छोटा कौन है, आपको इस तरीके से याद नहीं रखना कि यूरोप छोटा है एशिया से। हाँ, इस तरीके से अगर आप याद रखना चाहें कि छोटा है लेकिन कितना छोटा है ये हमें नहीं पता। The continent lies to the west of Asia. आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे तो आप एशिया देखेंगे और इस साइड आप देखेंगे यूरोप। तो ये कहाँ पे देखने को मिल रहा है? ये वेस्ट है ना, तो वेस्ट में आपको देखने को मिलेगा यूरोप। कहाँ, किसके वेस्ट में? एशिया के वेस्ट में। वेस्ट ऑफ एशिया आपको देखने को मिलेगा Europe. The Arctic Circle passes through it. जो आर्कटिक सर्कल है वो यूरोप से पास होते हुए हमें दिखता है।
और जो यूरोप कॉन्टिनेंट है ये हमें तीनों तरफ से वाटर बॉडी से घिरा हुआ देखने को मिलता है, इन तीन तरफ से, नॉर्थ में, वेस्ट में और साउथ में। इन तीन दिशाओं में हमें वाटर देखने को मिलता है। तो यूरोप के तीन दिशाओं में, नॉर्थ में, वेस्ट में और साउथ में हमें वाटर बॉडीज देखने को मिलती हैं। ये हो गया यूरोप। अब देखते हैं अफ्रीका के बारे में। अफ्रीका में हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। जो अफ्रीका है ये सेकंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है। सबसे बड़ा कौन सा कॉन्टिनेंट है? एशिया। दूसरे नंबर पे कौन सा है? अफ्रीका। अफ्रीका केवल ऐसा कॉन्टिनेंट है पूरे वर्ल्ड में जहाँ से आपको tropic of Cancer, the equator और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ये तीनों लाइन आपको पास होते हुए देखेंगी अफ्रीका से। 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ ये आपको ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न मिलेगी, सॉरी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मिलेगी। फिर आपको 0 डिग्री पे इक्वेटर मिलेगी और 23 एंड हाफ डिग्री साउथ में आपको क्या देखने को मिलेगा? Tropic of Capricorn. तो ये तीनों लाइन पास करती हैं अफ्रीका से। अफ्रीका का जो लार्जर पार्ट है वो नदर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है, लेकिन अफ्रीका का जो कुछ पार्ट है वो साउथ में भी लाई करता है। तो नदर्न हेमिस्फीयर में भी लाई करता है और सदर्न हेमिस्फीयर में भी लाई करता है। और ये हम देख ही चुके हैं कि केवल ऐसा एक कॉन्टिनेंट है पूरे वर्ल्ड में जिसमें कि आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पास होते हुए दिखती हैं। सहारा डेजर्ट, वर्ल्ड का हॉटेस्ट डेजर्ट जिसका आपने नाम सुना होगा, ये डेजर्ट आपको कहाँ देखने को मिलता है? वर्ल्ड लार्जेस्ट हॉट डेजर्ट आपको देखने को मिलता है अफ्रीका में। इसका नाम है सहारा डेजर्ट। सहारा डेजर्ट ये आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? अफ्रीका में। वर्ल्ड लार्जेस्ट हॉट डेजर्ट है ये। जो अफ्रीका है वो चारों तरफ आपको ओशियन और सी से घिरा हुआ देखने को मिलेगा। चारों तरफ आपको कॉन्टिनेंट जो है वो ओशियन और सी से घिरा हुआ देखने को मिलेगा। इसके चारों ओर सी है। वर्ल्ड की जो लॉन्गेस्ट रिवर है जिसे कि नील कहा जाता है, नील नदी जो है ये आपको अफ्रीका में दिखेगी। अफ्रीका में ये फ्लो होती है। तो ये सारी चीजें आपको अफ्रीका में याद रखनी है कि आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। और अफ्रीका सेकंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है पूरे वर्ल्ड में। अब देखते हैं हम North America. North America is the third largest continent of the world. पहला कौन सा था? एशिया। दूसरा कौन सा है? साउथ अफ्रीका। तीसरा कौन सा है? North America. ये आपको याद रखने हैं सीरियल वाइज, सबसे बड़ा, फिर सेकंड नंबर पे, फिर थर्ड नंबर पे। North America is the third largest continent of the world.
नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका से जुड़ा हुआ है कैसे? आप ये बहुत रफ मैप बना रहा हूँ मैं, आप अगर आपको समझ में आए तो समझ लीजिए। ये आपका नॉर्थ अमेरिका था और ये साउथ अमेरिका है। ये आपका नॉर्थ अमेरिका है और ये आपका साउथ अमेरिका है। तो ये आप जो देख रहे हैं यहाँ से आपको कनेक्टेड मिलेगा नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका। ये किस तरीके से कनेक्टेड है? ये एक इस्थमस से कनेक्टेड है जिसे कहते हैं इस्थमस ऑफ पनामा, जो कि बहुत नैरो स्ट्रिप है, लैंड की बहुत नैरो स्ट्रिप। ये तो मैंने डार्क कर दी है। इतनी पतली नैरो अगर आप देखेंगे तो इतनी पतली नैरो आपको लैंड देखने को मिलेगी, जिसे क्या कहते हैं, इस्थमस ऑफ पनामा। तो ये आपको कहाँ देखने को मिलती है? नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के मिडल में, जो कि इन दोनों को जोड़ती है। The continent lie completely in the northern and western hemisphere. जो नॉर्थ अमेरिका है ये टोटली आपको नदर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिलता है, और नदर्न हेमिस्फीयर में तो देखने को मिलता है ये, साथ में ये वेस्टर्न हेमिस्फीयर में भी आपको देखने को मिलता है। तो इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होनी है कि कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको नॉर्थ अमेरिका, नदर्न हेमिस्फीयर में और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में। जो नॉर्थ अमेरिका है ये तीन तरफ वाटर बॉडीज से घिरा हुआ है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि अगर आप इन वाटर बॉडीज के नाम बता पाएं, ओशियन के नाम बता पाएं तो बताइए। तो इधर आपको देखने को मिलेगा एटलांटिक सी, एटलांटिक सी आपको देखने को मिलेगा ईस्ट में, पैसिफिक ओशियन आपको देखने को मिलेगा वेस्ट में, और ऊपर आपको देखने को मिलेगा आर्कटिक ओशियन। तो इस तरीके से आपको देखने को मिलेंगे तीन वाटर बॉडीज, तीन ओशियन आपको देखने को मिलेंगे नॉर्थ अमेरिका के तीन तरफ। अब देखते हैं आगे हम साउथ अमेरिका के बारे में। साउथ अमेरिका हमें कहाँ देखने को मिलता है, क्या-क्या हमें इसमें पढ़ना है। ये आप देख रहे हैं नॉर्थ अमेरिका है, ये, ये साउथ अमेरिका है। ये जो पतली सी नैरो लाइन है, लैंड है जो, इसे कहते हैं इस्थमस, इस्थमस ऑफ पनामा। ये बहुत नैरो स्ट्रिप है जो कि दोनों लैंडमास को ज्वाइन करती है। साउथ अमेरिका में हमें पढ़ना है कि साउथ अमेरिका जो है ये दो तरफ से सराउंड है ओशियन से, ईस्ट और वेस्ट। इधर आपको देखने को मिलेगा पैसिफिक ओशियन और इधर आपको देखने को मिलेगा एटलांटिक ओशियन। तो दो ओशियन आपको देखने को मिलते हैं, पैसिफिक ओशियन और एटलांटिक ओशियन। वर्ल्ड की जो लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है, जो बहुत बड़ी माउंटेन रेंज है, बहुत लंबी माउंटेन रेंज है, उसे हम कहते हैं एंडीज। और ये आपको कहाँ देखने को मिलती है? ये आपको देखने को मिलती है साउथ अमेरिका में। साउथ अमेरिका में आपको एंडीज देखने को मिलते हैं और ये बहुत बड़ी लंबी लॉन्गेस्ट आपको माउंटेन रेंज देखने को मिलेगी।
साउथ अमेरिका में आपको अमेजन रिवर देखने को मिलती है। आपको अमेजन रिवर कहाँ मिलेगी? साउथ अमेरिका में। अमेजन नाम आपने बहुत सुना होगा, यहाँ से आपने शॉपिंग भी की होगी। इसका नाम अमेजन रिवर से ही लिया गया है, क्योंकि जो अमेजन का मतलब है वो ये है कि यहाँ पे वास्ट वेराइटी, बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी है, इतनी बड़ी कि इसमें सारी चीज़ें समाई हुई हैं। तो अमेजन रिवर आपको साउथ अमेरिका में देखने को मिलेगी और एक अमेजन आपको ऑनलाइन देखने को मिलेगी जहाँ पे आप शॉपिंग करते हैं। साउथ अमेरिका में आपको वर्ल्ड की लार्जेस्ट रिवर देखने को मिलेगी अमेजन। तो ये हमने कवर किया साउथ अमेरिका। तो साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका कनेक्टेड है इस्थमस ऑफ पनामा से। साउथ अमेरिका के वेस्ट में पैसिफिक ओशियन और आपको ईस्ट में एटलांटिक ओशियन देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको एंडीज माउंटेन रेंज देखने को मिलेगी और अमेजन रिवर देखने को मिलेगी आपको साउथ अमेरिका में। अब देखते हैं हम ऑस्ट्रेलिया के बारे में। Australia continent is the smallest continent in the world. Australia continent पूरे वर्ल्ड में सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है और ये टोटली सदर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है। जो सदर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है वो टोटली जो लाई करता है वो है ऑस्ट्रेलिया। एंड आपको कौन सा देखने को मिलेगा एक continent? Antarctica, right. Antarctica and Australia totally southern hemisphere में लाई करते हैं। जो ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट है, आप देखेंगे कि ये चारों तरफ, ऑस्ट्रेलिया मान लीजिए ऐसा शेप है ऑस्ट्रेलिया का, तो ये चारों तरफ वाटर बॉडी से घिरा हुआ है। It is surrounded on all sides by the ocean and seas, that is why it is called an island continent. इसीलिए ऑस्ट्रेलिया को क्या कहा जाता है? Island continent. अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाए which continent is called island continent, so you can answer that Australia is the island continent because it is surrounded by the oceans on all sides of it. अब देखते हैं हम एंटार्क्टिका के बारे में। एंटार्क्टिका आपको टोटली कहाँ देखने को मिलता है? सदर्न हेमिस्फीयर में। ये अब ऑस्ट्रेलिया जैसे आपको सदर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिलता है, उसी तरीके से एंटार्क्टिका भी आपको सदर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिलेगा। और ये बहुत बड़ा कॉन्टिनेंट है। आप अगर सोचेंगे कि ये पोल्स के पास है तो छोटा है, नहीं, बहुत बड़ा है, क्योंकि सबसे छोटा तो ऑस्ट्रेलिया है ना, तो एंटार्क्टिका तो बड़ा ही होगा।
जो एंटार्क्टिका है ये आपको साउथ पोल के पास देखने को मिलेगा, ऑलमोस्ट सेंटर में आपको देखने को मिलेगा। And it is located in the south polar region, और जो साउथ पोलर रीजन है वहां पे आपको देखने को मिलेगा एंटार्क्टिका। ये टोटली कवर है थिक आइस से, यहाँ पे आपको केवल बर्फ देखने को मिलेगी, बर्फ की सीट्स देखने को मिलेंगी, एक के एक ऊपर लेयर देखने को मिलेगी आइस की। यहाँ पे कोई भी परमानेंट ह्यूमन सेटलमेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे ह्यूमन देखने को मिलेंगे क्योंकि कई तो घूमने जाते हैं, यहाँ पे रिसर्च भी चल रही है, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं। Many countries have research station in Antarctica, research centre हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा, बहुत कंट्री के रिसर्च सेंटर हैं यहाँ पे। और इंडिया का भी एक रिसर्च सेंटर है, स्टेशन है, जिसे कि नाम दिया गया है मैत्री और दक्षिण गंगोत्री। दो रिसर्च सेंटर हैं इंडिया के, मैत्री और दक्षिण गंगोत्री। तो ये आपको याद रखना है, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं कि, कि इंडिया के कौन से दो रिसर्च स्टेशन हैं जो कि एंटार्क्टिक कॉन्टिनेंट में हैं। तो मैत्री और दक्षिण गंगोत्री आपको देखने को मिलेंगे रिसर्च स्टेशन। अब देखते हैं हम hydrosphere. hydrosphere में हमें क्या-क्या पढ़ना है। The earth is called the blue planet. क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको वाटर देखने को मिलता है, वाटर बॉडीज बहुत बड़ी हैं, लैंड से भी बड़ा आपको वाटर बॉडीज देखने को मिलेंगी। जो अर्थ है हमारी उसका 71% एरिया तो आपको केवल क्या देखने को मिलेगा, केवल पानी से ढका हुआ देखने को मिलेगा। 71%, मान लीजिए इतना बड़ा हिस्सा है अर्थ का और इतना हिस्सा, ये हिस्सा, ये तो केवल पानी से भरा हुआ है, ओशियन है यहाँ पे, तो इतना बड़ा हिस्सा आपको केवल पानी से कवर मिलेगा। और जो 29% है ये इसमें आपको लैंड मिलेगा, ये 29% पे आपको ज़मीन मिलेगी, जहाँ पे जंगल भी हैं, घर भी हैं, हॉस्पिटल भी हैं, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें, जहाँ पे आपको माउंटेन भी हैं, ग्लेशियर्स भी हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको केवल 29% लैंड पे देखने को मिलती हैं और ओशियन आपको 71% एरिया पे देखने को मिलता है। तो समझ गए आपकी कितना ज़्यादा पानी है अर्थ पे, लेकिन सारा पानी पीने के काबिल नहीं है, पीने योग्य नहीं है, क्योंकि जो ओशियन वाटर होता है वो बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है, इसे आप पी नहीं सकते। hydrosphere तीनों फॉर्म में होता है, आइस फॉर्म में भी होता है, वाटर यानी कि लिक्विड फॉर्म में भी आपको देखने को मिलेगा, और आपको देखने को मिलेगा ये वाटर वेपर के फॉर्म में। तो तीन फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा hydrosphere, ice, water and water vapour.
आइस आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? ग्लेशियर्स में। ग्लेशियर्स में आपको आइस देखने को मिलेगी। अंडरग्राउंड वाटर आपको देखने को मिलेगा जो कि लिक्विड फॉर्म में देखने को मिलेगा, और वाटर वेपर आपको देखने को मिलेगी atmosphere में जो कि वेपर के रूप में होगी। So all these comprise the hydrosphere, all comprise the hydrosphere. इन सभी से मिलकर जो भी ये सारी फॉर्म है, इन सभी को हम क्या कहते हैं? hydrosphere. अब जो hydrosphere है यानी कि जो वाटर है, 97% of the earth's water is found in the ocean. जो वाटर है अर्थ पे उसका 97.5% आपको केवल ओशियन में देखने को मिलेगा। और ये बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है, तो ये आपके यूज का नहीं है, हमारे पीने योग्य नहीं है ये। हालांकि अब बहुत सारी टेक्नोलॉजी का यूज, यूज करके इसे पीने योग्य बनाया जा रहा है, ड्रिंकेबल इसे बनाया जा रहा है, लेकिन अभी भी बहुत टाइम लगेगा because it is too salty for human use. A large proportion of the rest of the water is in the form of ice sheet and glacier or under the ground, and a very small percentage is available as fresh water for human use. जो आपको फ्रेश वाटर देखने को मिलता है वो मिलेगा आपको 2.5%, और इसी में आपको आइस शीट देखने को मिलेंगी, ग्लेशियर देखने को मिलेंगे, अंडरग्राउंड वाटर देखने को मिलेगा। किसमें? 2.5% में। तो आप समझ रहे हैं 2.5% वाटर आपका फ्रेश है अर्थ पे, और उसमें से भी ग्लेशियर, आइस शीट और अंडरग्राउंड जो वाटर है वो भी इसी में शामिल है। तो इसीलिए हमें स्कार्सिटी होती है पानी की बहुत ज़्यादा, इसलिए कहा जाता है कि जल ही जीवन है, जल है तो कल है, और हमें जल को बचाना है क्योंकि जल की जो पीने योग्य पानी है वो बहुत कम है। इसीलिए इतना बड़ा एरिया कवर करता है, 71% एरिया पे हमें वाटर देखने को मिलता है, अर्थ के एरिया पे, इतने एरिया पे वाटर देखने को मिलता है, इसीलिए अर्थ को कहा जाता है ब्लू प्लेनेट। और we face shortage of water, क्यों? क्योंकि यहाँ पे 2.5% ही फ्रेश वाटर है अर्थ पे, जिसमें कि बहुत बड़ा एरिया आपको ग्लेशियर में देखने को मिलेगा, आपको अंडरग्राउंड वाटर में देखने को मिलेगा। तो इन्हीं वजह से हमें शॉर्टेज होती है पानी की। तो इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। अब देखते हैं hydrosphere में हमें क्या-क्या चीज़ें पढ़ने को मिलती हैं। ओशियन, hydrosphere में ओशियन आते हैं, तो ओशियन में हमें क्या-क्या पढ़ना है, तो चलिए ओशियन को कवर करते हैं। ओशियन में क्या-क्या हमें देखने को मिलता है। Ocean are the major part of hydrosphere because ocean contains almost 95% water of the earth. क्योंकि नाइन्टी, ऑलमोस्ट 95% वाटर आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? ओशियंस में।
They are all interconnected. जो ये ओशियंस हैं वो सभी एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, ये हमने देखा था। The ocean water are always moving. ये जो ओशियन वाटर होता है वो हमेशा मूव करता है एक जगह से दूसरी जगह। The three chief movement of the ocean water are the waves, tides and the ocean currents. अब आप केवल इस तरीके से समझिए कि जो अर्थ का, सॉरी, जो ओशियन का मूवमेंट होता है वो आपको वेव के थ्रू देखने को मिलेगा, टाइड के थ्रू देखने को मिलेगा और ओशियन करंट की वजह से आपको देखने को मिलेगा जो ओशियंस का मूवमेंट है वो। अब इनके बारे में हम डिटेल में आगे की क्लासेस में पढ़ेंगे क्योंकि ये से हमें बहुत डिटेल में पढ़ना है और अगर बेसिक भी अगर कवर करवाऊंगा तो भी आपको समझ में नहीं आएगा, तो इसे हम अगली क्लासेस में पढ़ेंगे। The five major oceans are the Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean and Arctic Ocean. पूरे वर्ल्ड में हमें कितने ओशियन देखने को मिलते हैं? पांच, जिनके नाम है Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean and Arctic Ocean. Southern Ocean को आप क्या कहते हैं? एंटार्क्टिक ओशियन भी आप कहते हैं। तो नो कंफ्यूजन, पांच ओशियन देखने को मिलते हैं। जो पैसिफिक ओशियन है ये लार्जेस्ट ओशियन है इन दी वर्ल्ड, ये सबसे बड़ा ओशियन है पूरे वर्ल्ड में और ये almost one third of the earth इतने एरिया पे ये फैला हुआ है। वन थर्ड एरिया कवर करता है अर्थ का। मरियाना ट्रेंच में आपको हाईएस्ट डेप्थ देखने को मिलती है, कितनी? 11,022 मीटर, जो कि अर्थ के एलिवेशन से भी ज़्यादा है। अर्थ का एलिवेशन कितना था? 8,848 मीटर। किसका? माउंट एवरेस्ट का। और ये मरियाना ट्रेंच है, तो देखिए कितना ज़्यादा है। The Pacific Ocean is almost circular in shape, यानी कि आपको थोड़ा सर्कुलर देखने को मिलेगा। और पैसिफिक ओशियन के सराउंड में आपको Asia, North and South America देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपको ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट-, यहाँ पे आपको ऑस्ट्रेलिया भी देखने को मिलेगा इसकी सराउंडिंग में। तो ये आपको याद रखना है कि कौन-कौन से हमें कॉन्टिनेंट इसके पास देखने को मिलते हैं। Asia, Australia, North and South America surrounded. अब देखते हैं हम एटलांटिक ओशियन के बारे में। Atlantic Ocean is the second largest ocean in the world. Second largest ocean कौन सा है? सेकंड लार्जेस्ट ओशियन है एटलांटिक ओशियन। और ये एस शेप्ड में आपको देखने को मिलेगा, ऐसे कुछ ऐसे देखने को मिलेगा, तो इसे कहा जाता है एस शेप्ड ओशियन।
जो एटलांटिक ओशियन है ये आपको नॉर्थ अमेरिका के ईस्ट में और साउथ अमेरिका के ईस्ट में देखने को मिलेगा। और जो एटलांटिक ओशियन में आपको कोस्ट लाइन देखने को मिलेगी ये हाईली इंडेंटेड है। इंडेंटेड का मतलब क्या होता है, कुछ इस तरीके से, ये देखिए अंदर बाहर अंदर बाहर बाहर, देखिए किस तरीके से ये टूटी हुई है। तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है किस चीज़ में, हार्बर में, नेचुरल हार्बर यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, पोर्ट देखने को मिलेंगे। और ये जो इंडेंटेड जो लाइन कोस्ट लाइन होती है ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है जब भी आप फिशिंग करते हैं, तो ये आपको याद रखना है। आइडियल लोकेशन ये प्रोवाइड करती है for natural harbours and port, and from the point of view of commerce it is busiest ocean. ये हमारे वर्ल्ड में बिजिएस्ट ओशियन है जिसमें कि कॉमर्स सबसे ज़्यादा आयात निर्यात किया जाता है। तो एटलांटिक ओशियन हमने कवर किया। अब देखते हैं इंडियन ओशियन। इंडियन ओशन एकमात्र ऐसा ओशियन है जो कि किसी कंट्री के नाम पर इसका नाम रखा गया है, और जिस कंट्री के ऊपर इसका नाम रखा गया है वो है India. Indian Ocean named after India. The shape of ocean is almost triangular. आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा, तो इसीलिए इसे कहा जाता है कि कुछ ट्रायंगुलर आपको एरिया देखने को मिलता है इंडियन ओशियन का। ये टोटली नॉर्थ में लाई करता है and it is bound by Asia in the west of Africa. जो नॉर्थ पार्ट है इंडियन ओशियन का ये एशिया से घिरा हुआ है, it is bound by Asia, and west में ये अफ्रीका से घिरा हुआ है और ईस्ट में ये ऑस्ट्रेलिया से घिरा हुआ है। तो ये आपको याद रखना है, इंडियन ओशियन में यहाँ पे आपको एशिया देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको अफ्रीका देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको ऑस्ट्रेलिया देखने को मिलेगा और ये आपको इंडियन ओशियन देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आपको तीन कॉन्टिनेंट देखने को मिलते हैं इंडियन ओशियन के चारों तरफ। अब देखते हैं हम southern ocean. Southern ocean encircle the continent of Antarctica and extend northward to 60 degree south latitude. जो सदर्न ओशियन एनसर्कल करता है एंटार्क्टिक कॉन्टिनेंट को और ये 60 डिग्री तक ये स्प्रेड है, फैला हुआ है 60 डिग्री तक। तो ये आपको सदर्न ओशियन में बस इतना ही याद रखना है कि एंटार्क्टिक कॉन्टिनेंट को ये सर्कल करता है। अब देखते हैं Arctic Ocean. Arctic Ocean is located within the Arctic Circle and surrounds the North Pole. North Pole को ये सराउंड करता है चारों तरफ से। It is connected with the Pacific Ocean by a narrow stretch of shallow water known as the Bering Strait.
आप देखेंगे कि पैसिफिक ओशियन से ये किस तरीके से जुड़ा हुआ है। यहाँ पे आपको नॉर्थ अमेरिका देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से, यहाँ पे अलास्का देखने को मिलेगा और यहाँ पे छोटी सी आपको नैरो लाइन देखने को मिलेगी, नैरो स्ट्रेच आपको देखने को मिलेगा जहाँ पे सैलो वाटर देखने को मिलेगा और ये कहा जाता है बेरिंग स्ट्रेट। क्या? बेरिंग स्ट्रेट। तो ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं पैसिफिक ओशियन और आर्कटिक ओशियन किसकी मदद से? ये बेरिंग स्ट्रेट की मदद से जुड़े हुए हैं। It is bound by northern coast of North America and Eurasia. Arctic Ocean जो है ये नॉर्थ अमेरिका से बाउंड है और यूरेशिया से भी ये बाउंड है। यहाँ पे आपको यूरोप देखने को मिलेगा, यहाँ पे आर्कटिक ओशियन देखने को मिलेगा। तो ये यूरेशिया और नॉर्थ अमेरिका दोनों से बाउंड है। तो ये देखा हमने सभी ओशियंस के बारे में, पांचों ओशियंस के बारे में देख लिया है। कोई कंफ्यूजन हो अगर आपको तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपके डाउट क्लियर कर दूंगा मैं। तो हमने क्या क्या पढ़ा अभी? हमने पढ़ा lithosphere, hydrosphere, अब पढ़ेंगे atmosphere. Atmosphere is surrounded by a layer of gas called the atmosphere. जो अर्थ है हमारी ये लेयर ऑफ गैस से सराउंड है, उसे हम कहते हैं atmosphere. जो गैसेस हैं ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और भी हैं, बहुत सारी हैं, आर्गन है, हीलियम है, तो इन सभी को मिला के जो लेयर्स बनती हैं गैसेस की उनको कहते हैं हम atmosphere और ये अर्थ के चारों ओर सराउंड करती हैं। This thin blanket of air is an integral and important aspect of the planet. ये जो गैसेस हैं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं प्लेनेट के लिए, क्योंकि ये प्रोवाइड करती हैं हमें एयर जो कि हम ब्रीथ यानी कि सांस लेते हैं। और ये जो atmosphere है और ये जो गैसेस हैं ये हमें प्रोटेक्ट करती हैं जो सन की रेज हैं। कौन सी रेज? यूवी रेज। सन से कौन सी रेज निकलती है? यूवी रेज। इनसे हमें बचाती हैं। atmosphere में आपको एक ओजोन लेयर देखने को मिलेगी जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है हमें यूवी रेज से बचाने के लिए, और अर्थ को भी ज़्यादा वार्म नहीं होने देती है ये ओजोन लेयर, क्योंकि ये सन की यूवी रेज को रिफ्लेक्ट कर देती है। यहाँ से सन की रेज आ रही हैं और ओजोन लेयर में टकरा के ये लौट जा रही हैं, कुछ आ जाती हैं कुछ चली जाती हैं। The atmosphere extend up to a height of about 1600 kilometre. जो atmosphere की हाइट है ये आपको ऑलमोस्ट 1600 किलोमीटर तक देखने को मिलेगी यहाँ से, यानी कि लास्ट जो लेयर है ये आपको 1600 किलोमीटर तक देखने को मिलेंगी टोटल। कहाँ से? क्रस्ट से लेकर। The atmosphere is divided into 5 layers based on composition, temperature and other properties. जो atmosphere है, अर्थ का जो atmosphere है, ये 5 लेयर में डिवाइड है। किस बेस पर? 5 लेयर में डिवाइड है, कंपोजिशन के बेस पर, टेम्परेचर के बेस पर, और भी प्रॉपर्टीज हैं जिनके बेस पर जो atmosphere की लेयर है उनको डिवाइड किया गया है। और ये लेयर कौन-कौन सी हैं? These layers starting from the earth surface are called the, यहाँ पे आप देखिए ट्रोपोस्फेयर, ये फिर मिलेगी stratosphere, mesosphere, thermosphere and exosphere. कितनी हो गई टोटल? हो गई आपकी 5, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere and exosphere. अब देखिए आप थोड़ा आप डिटेल में समझिए। ट्रोपोस्फेयर में आपको एरोप्लेन उड़ते हुए देखने को मिलेंगे, स्ट्रेटोस्फेयर में आपको जो रेडियो वेव्स हैं वो यहाँ पे देखने को मिलेंगी, मीजोस्फेयर में आपको और भी बड़े जेट देखने को मिलेंगे, रॉकेट लॉन्च होते हैं यहाँ से, थर्मोस्फेयर और उसके ऊपर है, और एग्जॉस्फेयर के बाद आपका जो atmosphere है वो ख़त्म हो जाता है। तो ये लेयर के नाम तो आपको याद रखने ही है, इनके बारे में डिटेल में अभी हमने कवर नहीं किया है पांचों लेयर के बारे में, क्योंकि ये आगे आने वाली क्लासेस में हम कवर करेंगे। अभी आपको इनको नहीं पढ़ना है, आगे इनको पढ़ेंगे तब हम पूरी डिटेल में इन्हें कवर करेंगे। The atmosphere is composed mainly of nitrogen and oxygen which makes up about 99% of the clean dry air. जो atmosphere है वो मेनली किससे बना हुआ है? नाइट्रोजन गैस से और ऑक्सीजन गैस से, जिसमें कि नाइट्रोजन गैस आपको 78% देखने को मिलेगी और ऑक्सीजन आपको 21% देखने को मिलेगी, और जो अदर गैसेस हैं वो आपको कितनी देखने को मिलेंगी? 1%। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है कि नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलती है, फिर उसके बाद ऑक्सीजन, उसके बाद बाकी सारी गैसेस आती हैं जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन और भी बहुत सारी हैं जो कि 1% वॉल्यूम कंप्राइज करती हैं। Oxygen is the breath of life while nitrogen helps in the growth of living organism. जो ऑक्सीजन है ये ब्रेथ के लिए यूजफुल होता है, सांस लेने के लिए। अगर आप सांस नहीं लोगे तो मर जाओगे। तो oxygen is very important for our life because we breathe oxygen.
But nitrogen helps in the growth of living organism, यानी कि अगर नाइट्रोजन नहीं होगी तो पौधा इतना सा ही रह जाएगा, ये पेड़ नहीं बन पाएगा, आप भी बच्चे ही रह जाओगे, आप बड़े नहीं बन पाओगे। तो इसलिए नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ग्रोथ ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म में हेल्प करता है। Carbon dioxide though present in minute amount is important as it absorbs heat radiated by the earth. Carbon dioxide बहुत कम मात्रा में प्रेजेंट है, लेकिन ये इम्पोर्टेंट भी है क्योंकि ये जो हीट होती है अर्थ, अर्थ पे जो हीट आती है, जो ऑब्जर्व की जाती है हीट सन से, वो कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा की जाती है। इससे क्या होता है, अर्थ हमारी थोड़ी सी वार्म होती है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड ख़त्म हो जाए तो अर्थ वार्म नहीं होगी और ये इतनी ठंडी हो जाएगी कि हम ठंड के मारे मर जाएँगे, जीवन यहाँ से ख़त्म हो जाएगा। It is also essential for the growth of plant. तो ये आपको याद रखना है atmosphere में। The density of the atmosphere varies with heights. जो डेंसिटी है atmosphere की, ये आपको हाइट के अनुसार चेंज होती हुई देखने को मिलेगी। जो डेंसिटी है ये आपको मैक्सिमम देखने को मिलेगी सी लेवल पे, और ये जैसे ही आप ऊपर जाते जाएँगे, पहाड़ों पर जैसे ही चढ़ते जाएँगे तो ये डिक्रीज होती जाएगी rapidly. When you go up the density decreases, but when you go down the density increases. So you know the climbers experience problem in breathing. जब भी कोई माउंट एवरेस्ट पे जाता है तो उसे सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। अगर कोई हार्ट का पेशेंट होता है तो, तो उसे मना ही कर दिया जाता है कि आप ना ही जाएँ तो बेहतर है, आपके लिए भी और हमारे लिए भी। तो ये हमने देखा कि किस तरीके से ऑक्सीजन इम्पोर्टेंट है हमारे जीवन के लिए। लेकिन कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जिन्हें कि माइन्यूट कोई प्रॉब्लम आती है तो वो क्या करते हैं, सिलेंडर लेके जाते हैं, ऑक्सीजन के सिलेंडर लेके जाते हैं, जो कि हेल्प करते हैं ब्रीदिंग में। Because of high altitude the density decreases and they are unable to breathe. The temperature also decreases as we go upward. जैसे ही हम ऊपर जाते हैं, धीरे धीरे ऊपर जाते हैं तो क्या होता है, टेम्परेचर डिक्रीज करता है। यानी कि अगर आपका ज़मीन पे 25 डिग्री सेल्सियस था तो ऊपर जाएँगे तो 22 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको टेम्परेचर में भी वेरिएशन देखने को मिलेगा जैसे ही जैसे आप ऊपर जाएँगे।
The atmosphere exerts pressure on the earth. This varies from place to place. जो atmosphere है वो प्रेशर बनाए रखता है अर्थ पे, और ये जगह जगह पे अलग अलग हमें देखने को मिलता है। जैसे कि कुछ एरिया हाई प्रेशर एब्जॉर्ब करते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं, और कुछ एरिया लो प्रेशर एक्सपीरियंस करते हैं। जो एयर होती है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर जाती है, ये आपको याद रखना है। यानी कि अगर कहीं पे बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर है तो वहाँ से हवा कहाँ जाएगी, लो प्रेशर की तरफ। और हाई प्रेशर किसे कहा जाता है, और आपको हाई प्रेशर कहाँ पे देखने को मिलेगा, जहाँ पे एयर के मॉलिक्यूल्स बहुत बहुत पास होते हैं, वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा हाई प्रेशर। और लो प्रेशर कब देखने को मिलेगा आपको, जब ये मॉलिक्यूल्स दूर दूर हो जाएंगे, दूर दूर जब हो जाएंगे तो ये लो प्रेशर हो जाएगा। तो इसकी तरफ से यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, एयर मूवमेंट देखने को मिलेगा। जो एयर है वो मूव करेगी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। Moving air is known as wind. Wind किसे कहा जाता है, जब भी एयर मूव करती है उसे कहा जाता है विंड। ये आप याद रखना, what is called wind, moving air is known as wind. तो ये देखा हमने सब कुछ atmosphere के बारे में, सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी आपकी। अब देखते हैं biosphere, which is very important because it is the domain of life. Biosphere is the domain of life. अगर आपसे पूछा जाए which is the domain of life, तो biosphere is the domain of life. The biosphere is the narrow zone of contact between the land, water and air. तो हमने क्या देखा था कि ये आपका लैंड, ये आपका वाटर और ये है एयर, atmosphere सॉरी। तो यहाँ पे ये जो एरिया है इसे क्या कहते हैं, biosphere, क्योंकि यहाँ पे आपको लैंड, वाटर और एयर तीनों का आपको कॉन्टैक्ट जोन देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा नैरो होता है, लेकिन फिर भी आपको ये देखने को मिलता है। और इसी जोन में आपको लाइफ देखने को मिलती है। ऐसा नहीं है कि अर्थ पे केवल यहीं देखने को मिलती है, पूरी अर्थ पे आपको लैंड, वाटर और atmosphere देखने को मिलता है, तो पूरी अर्थ पे आपको लाइफ देखने को मिलेगी। And it is unique to this planet. अब लाइफ अगर किसी प्लेनेट पे है तो वो तो यूनिक होगा ही, क्योंकि पूरे सोलर सिस्टम में कहीं भी किसी भी प्लेनेट पर लाइफ सपोर्ट नहीं है एक्सेप्ट अर्थ। अर्थ को छोड़कर कोई भी प्लेनेट लाइफ सपोर्ट नहीं करता। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे atmosphere है, ये hydrosphere है और ये lithosphere है, और ये जहाँ पे गांव बसा हुआ है ये तीनों का मिक्सचर यूज कर रहा है, पानी का भी यूज कर रहा है, लैंड का भी यूज कर रहा है और ब्रीदिंग में एयर का भी यूज कर रहा है। तो इस तरीके से हमें biosphere देखने को मिलता है।
जो स्पेसीज होते हैं, ऑर्गेनिज्म होते हैं, इंसेक्ट होते हैं, माइक्रोब्स होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, ह्यूज मैमल्स होते हैं जैसे कि एनिमल्स होते हैं, और all the living organism including humans, ये सभी क्या करते हैं, biosphere में सर्वाइव करते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है biosphere का होना। biosphere कहाँ होता है? जहाँ पे lithosphere, hydrosphere और atmosphere तीनों होते हैं। तो it is very important for our that lithosphere, hydrosphere and atmosphere interact with each other. The organism in the biosphere may broadly be divided into the plant kingdom and the animal kingdom. जो ऑर्गेनिज्म है वो biosphere में दो पार्ट में डिवाइड हो सकते हैं। पहला है आपका प्लांट किंगडम और दूसरा है animal kingdom. The domains of the earth interact with each other and affect each other in some way और द अदर। यानी कि जो आपके ये डोमेन है वो एक दूसरे को अफेक्ट करते हैं, एक दूसरे से कनेक्टेड है, इंडिपेंडेंट नहीं है, ये डिपेंडेंट है। यानी कि अगर आप मान लीजिए पानी ख़त्म कर दें, hydrosphere ख़त्म हो गया, तो क्या करेंगे, आपका जीवन ख़त्म है। अगर आप पेड़ों को बहुत ज़्यादा काट देंगे तो आपकी जो ज़रूरत है, लकड़ियों की ज़रूरत है, उसके लिए अगर आप पूरे जंगल को काट देंगे और सभी एरिए को अगर आप क्लियर कर देंगे तो क्या होगा, जो मिट्टी है वो बहुत जल्दी रिमूव हो जाएगी, स्लोप बहुत जल्दी मूव हो जाएँगे, लैंड स्लाइड हो जाएँगे। तो इससे क्या होगा, बहुत सारी नेचुरल कैलेमिटीज आ जाएँगी, सुनामी आ जाएगी, वॉल्केनो आ जाएँगे। तो ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं हमारे लिए, क्योंकि natural calamities can damage everything, everything on this planet natural calamities can destroy. For example, अगर आप एग्जाम, अब एक एग्जाम्पल से देखते हैं, सबमर्ज ऑफ लैंड। अगर आप सोचेंगे कि कोई हिस्सा पानी में डूब गया है समुद्र के, तो आप मानेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि आपने ऐसा होते हुए अभी देखा नहीं है। लेकिन जब भी आप देखेंगे कि सुनामी किस तरीके से आती हैं तो आप समझ जाएँगे कि हाँ, नेचुरल कैलेमिटीज़ भी बहुत डेंजरस होती हैं। जो अंडमान एंड निकोबार है उसका एक पार्ट था, वो अब पूरी तरीके से अंडर वाटर है। पहले वो बाहर था, यानी कि समुद्र में नहीं था, अब वो समुद्र में मिल गया है, पूरी तरीके से नीचे चला गया है, पानी उसके ऊपर आ गया है। तो क्यों? क्योंकि नेचुरल कैलेमिटी बढ़ रही हैं बिकॉज ऑफ आर एक्टिविटीज़। हम पेड़ों को काट रहे हैं, हमारी जो अर्थ है वो हीट हो रही है, बहुत ज़्यादा वार्म हो रही है, जिसकी वजह से ग्लेशियर से बहुत ज़्यादा पानी आ रहा है। तो वो कहाँ जा रहा है? वो ओशियन में जा रहा है। ओशियन में पानी बढ़ेगा तो क्या होगा? तो जो भी लैंड है वो सबमर्ज होंगे, जो भी लैंड कम एलिवेशन पे है वो सारे सबमर्ज हो जाएँगे। Discharge of waste material into lakes and rivers make the water unsuitable for human use. जो वेस्ट मटेरियल होता है वो क्या होता है, फैक्ट्रीज से निकलता है और नदियों में चला जाता है, तो ये क्या होता है, अनसूटेबल हो जाता है ह्यूमन के यूज के लिए। लेकिन फिर भी लोग उसी को पीते हैं, क्योंकि पानी इतना तो है नहीं कि आप हर जगह अगर अंडरग्राउंड पानी निकालेंगे तो पानी बचेगा कैसे। तो इसीलिए आपको बहुत सारी चीज़ें ध्यान में रखनी होती हैं जब भी आप पानी का यूज करें। मेक श्योर कि आप ज़रूरत के हिसाब से ही पानी का यूज कर रहे हैं। Emissions from industries, thermal power plants and vehicles pollute the air. ये एयर को पॉल्यूट करते हैं। Carbon dioxide is an important constituent of air. जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है एयर का। कार्बन डाइऑक्साइड का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अर्थ पे अगर कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होगी तो अर्थ वार्म नहीं होगी, इतनी ठंडी हो जाएगी कि हर जगह बर्फ़ जम जाएगी, आइस जम जाएगी, और इससे क्या होगा, जो भी लाइफ सपोर्ट है वो ख़त्म हो जाएगा। इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड भी ज़रूरी है, पर इतनी भी नहीं कि जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो जाए। Increase in the amount of CO2 leads to increase in the global temperature and this term as global warming. जो ये ग्लोबल वार्मिंग होगी वो कैसे होगी, अगर टेम्परेचर बढ़ जाएगा, दो डिग्री हो गया तो बहुत ज़्यादा अंतर आ जाएगा, जो हमारी अर्थ है वो बहुत ज़्यादा वार्म हो जाएगी, तो इसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगी बहुत ज़्यादा। इसीलिए हमें सभी चीज़ों को बहुत ध्यान में रखते हुए यूज करना चाहिए। इसीलिए हमें जो भी ज़रूरतमंद की चीज़ें हैं, need to limit the use of resources of the earth to maintain the balance of nature between the domains of the lithosphere, atmosphere and the hydrosphere. यानी कि हमें बेहतर तरीके से रिसोर्सेज का यूज करना चाहिए, जिससे कि क्या होगा, जो बैलेंस है पानी के बीच, लैंड के बीच और एयर के बीच वो बना रहे, और अगर ये बना रहेगा तो भविष्य भी अर्थ का बना रहेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है। तो ये देखा हमने पूरा चैप्टर, जिसमें कि हमने क्या-क्या देखा, हमने देखा lithosphere, hydrosphere, atmosphere. Lithosphere में हमने क्या देखा था, कॉन्टिनेंट देखे थे सारे। hydrosphere में हमने ओशियंस देखे, atmosphere में हमने सारी लेयर्स देखी, और फिर हमने देखा biosphere. तो इस तरीके से हमारा चैप्टर होता है कंप्लीट। अब करते हैं एक्सरसाइज कंप्लीट। एक्सरसाइज के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, फर्स्ट का A, what are the four major domains of the earth? क्या क्या है? Lithosphere, hydrosphere, atmosphere and biosphere. कोई कंफ्यूजन? ये तो आपने ही आंसर दे दिया होगा इसका।
Question number B, sorry question number first का B, name the major continents of the earth. हाँ, अब ये आप बताइए, वीडियो पॉज कीजिए और आंसर लिखिए। लिख लिए होंगे। चलिए, कौन कौन से होते हैं major continent? North America, South America, Europe, Asia, Africa, Australia and Antarctica. अब देखिए चार है, ऑस्ट्रेलिया या फिर आप क्या लीजिए Asia, Australia, Antarctica and, and Africa. Asia, Australia, Antarctica and Africa. तो ये आपको याद रखने हैं। सात कॉन्टिनेंट हैं हमारे टोटल, कितने? सेवन। सी, सी क्या पूछ रहा है? Name the two continent that lie entirely in the southern hemisphere. कौन से दो कॉन्टिनेंट हैं जो टोटली सदर्न हेमिस्फीयर में लाई करते हैं? ये हमारी अर्थ है, ये कुछ इस तरीके से हमें हेमिस्फीयर डिवाइड किए गए हैं। ये नॉर्थ है, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये साउथ है, ये वेस्ट है, ये साउथ है, ये ईस्ट है। तो साउथ में कौन, इस, इस एरिया में, इस एरिया में कौन कौन से दो कॉन्टिनेंट है जो टोटली लाई करते हैं? तो यहाँ पे आपको मिलेगा एंटार्क्टिका, यहाँ पे मिलेगा, और यहाँ पे मिलेगा आपको ऑस्ट्रेलिया। तो कौन कौन से हो गए? Antarctica and Australia. Name the different layer of the atmosphere. कौन कौन सी लेयर्स हैं atmosphere की, ये आपको बतानी है। तो कौन कौन सी हैं आपकी? पाँच लेयर हैं, और ये है आपकी ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एग्जॉस्फेयर। और ये एक और है आपकी कौन सी है, सॉरी ये पांचों हो गई आपकी troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere and exosphere. Next, why is the earth called the blue planet? ये क्वेश्चन आप खुद लिखेंगे। ब्लू प्लेनेट क्यों होता है, यह क्वेश्चन आपको खुद लिखना है, बहुत आसान है। क्यों? क्योंकि पानी है, अर्थ पे पानी है, इसे आप लिखिए। Why is the northern hemisphere called the land hemisphere? Northern hemisphere land hemisphere क्यों कहा जाता है? क्योंकि लार्ज एरिया जो है नॉर्थ हेमिस्फीयर का जो लार्ज एरिया है वहां पे आपको लैंड देखने को मिलता है। Because in the northern hemisphere the large area covers the land, so that's why it is called land hemisphere. Why is the biosphere important for living organism? Because it contains lithosphere, hydrosphere and and atmosphere. यहाँ पे हमको लैंड यानी कि जगह, पानी और हवा देखने को मिलती है, हवा ये हम ले सकते हैं, तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए।
ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है tick the correct answer. Tick the correct answer में हमें पहला क्वेश्चन पूछा गया है, the mountain range that separates Europe from Asia is, is called Urals. Urals देखने को मिलते हैं हमें यूरोप और एशिया के बीच। Next, the continent of North America is linked to South America why? किसके द्वारा कनेक्टेड है? An isthmus, an isthmus of Panama, ये आपको याद रखना है। Next, the major constituent of atmosphere by percentage, कौन सी गैस है जो परसेंटेज में सबसे ज़्यादा है? 28% आपको ऑक्सीजन देखने को मिलेगी, ओ टू, और 71% क्या देखने को मिलती है? कौन सी गैस? नाइट्रोजन, तो ये है nitrogen. Next, the domain of the earth consisting of solid rocks is, the domain of the earth consisting of solid rocks कहाँ पे देखने को मिलेंगी, किस डोमेन में देखने को मिलेंगी आपको? जहाँ पे लैंड हो, वो लैंड कहाँ पे होती है? lithosphere में। Next, which is the largest continent, कौन सा कॉन्टिनेंट सबसे लार्जेस्ट है जहाँ पे हम रहते हैं? हम कहाँ रहते हैं? इंडिया में। इंडिया कोई कॉन्टिनेंट थोड़ी है, इंडिया एक देश है। कौन से कॉन्टिनेंट में लाई करता है इंडिया? एशिया में। तो ये हुआ हमारा सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट। अगला क्वेश्चन कौन सा है? थर्ड क्वेश्चन। इसमें हमें क्या करना है? Fill in the blanks. पहला फिल इन दी ब्लैंक क्या है? The deepest point on the earth is, कौन सा, कौन सा पॉइंट है जो पैसिफिक ओशियन में है, जो 11,022 मीटर डेप्थ में है? कौन सा है? Mariana Trench. Next, the ocean is named after a country, कौन सा ओशियन है जो किसी देश के नाम पर रखा गया है, जिसका नाम किसी देश के नाम पर रखा गया है? इंडिया के नाम पर कौन सा ओशियन का नाम रखा गया है? Indian Ocean. The is a narrow zone, यहाँ पे blank is a narrow contact zone of land, water and air that supports life, the biosphere. यहाँ पे आपको क्या क्या देखने को मिलता है? यहाँ पे कॉन्टैक्ट जोन देखने को मिलता है लैंड, वाटर और एयर का, इसीलिए यहाँ पे सपोर्ट भी देखने को मिलता है लाइफ का। The continent of Europe and Asia together are known as, Europe plus Asia क्या बन जाता है? Eurasia. Next, the highest mountain peak on the earth is, कौन सी पीक हाईएस्ट है? ये है नेपाल की। नेपाल में कौन सी है? Mount Everest.
ये वर्ल्ड की हाईएस्ट पीक है, पूरे अर्थ पे हाईएस्ट पीक है। तो ये हुआ हमारा चैप्टर कंप्लीट। और अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हो, आपको लेक्चर सीरीज अच्छी लग रही हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बेकार रिस्पॉन्स है आपकी तरफ से। मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ कि आपकी जो नोट्स हैं वो भी प्रॉपर बने, एक्सरसाइज भी सॉल्व करवा रहा हूँ, सा-, सब कुछ तो कर रहा हूँ आपके लिए। आपको क्या करना है, एक छोटा सा काम, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, वीडियोस को लाइक कीजिए और जो भी वीडियोस आपको लगे कि आपके दोस्त को देखनी चाहिए उनको आप शेयर कीजिए। बस इतना सा काम आप कीजिए और बाकी सारा काम मैं कर रहा हूँ घंटों बैठे। तो so please do hit the subscribe button, like button and please share the video with your friends. So thank you for watching this video.